हाई फ्रेंज वेल्कम बैक टो मैं चानल ममुट्स क्यूटिफाइट होग तो यहां पर मैंने लिया है एक नेटेट कपड़ा इलास्टिक बैंड मेजरिंग टेप और स्वीध हगा तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं मेरी बैटी 12 मंस्की है तो उसके हिसाब से मैंने लेंद लिया है 15 इंचेस एंड प्रेथ लिया है मैंने 7 इंचेस उसके सबसे मैंने कपड़ा को एले से काट लिया था अब एक इलास्टिक बैंड को हम पहले सिलाई कर लेंगे य्याश करोंग मैंड कर लेंगे इंड कर लेंगे य्याशस यह बन चुका है अब एक-इक करके हम नेटिट कपड़ा लेके इस पे नॉट करेंगे नॉट जैसे बांधेगे इसको तो चलिया देखते है कैसे ऐसे करके हमको इस इलास्टिक बेंड में इसको फसाना है ऐसे खीच के इसको इस तरह से पसाना है इसी तरह हम सारे कपड़े को ऐसे ही पताबे रहें देखते हैं आपाता है आपाता है आपाता है करोणő कर द में सही कर छोड़ Magic रहल हो अगाइशना, कहा ऍुभ़ using restrictions हम आपी नहीं हुआ disadvantaged हम प्रश lays हमाइब में वाइब चुझ आर अ़ाइब हम तक में आपी बाइब झाल झाल देखें कि इतना सुंदल लग रहा है यह बनने के बाद अब इसको थोड़ा सा एजस्ट करना पड़ेगा थोड़ा थोड़ा करके सब को खीच लेंगा ऐसा ऐसा करने से इसका फिनिशिंग बहुत अच्छा आएगा यह बन के तया है नेक्स्ट मैं यह बलाउस दिखा रही हूँ आपको एकदम सिंपल है इसको एक्स्ट्रा दिखाने की कोई जरूरत ही नहीं है क्योंकि यह कुछ कपड़ा मैचिंग करके मैंने लिया था तो इसको फैबरीग ग्लू से मैंने इस तरह से सिक्यूर कर लिया है आप चाहे तो यहा पे मैंने उलें ट्रेट का यूस किया है आप चाहे तो यहा पे आप कोई भी सिल्की जो भी रिबन होता है उसकौ भी डाल सकते हो आप बहुत सुन्दर लगेगा इससे बहुत ही आसान है इसको आप ज़रूर ट्राइ किये जिएगा तो फ्रेंट्स कैसा लगा मेरा वीडियो ब्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब मैं चैनल बाई बाई